प्यार करने वालों के लिए रास्ते कभी आसान नहीं रहे हैं। आज दुनिया भर में Valentine Day को लवर्स भले एक फेस्टिवल की तरह सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं इस दिन की शुरुआत के पीछे भी दर्द छिपा है? तो चलिए जानते हैं डिटेल में। चौदह फरवरी यानी Valentine Day, जिसकी शुरुआत रोम से हुई थी और ये आज भारत समेत दुनिया भर में सेलिब्रेट किए जाने वाला दिन है। जो लोग रिलेशनशिप में है उनके लिए यह दिन खास होता है और जो अपने प्यार का इजहार किसी के सामने करना चाहते हैं उनके लिए भी यह दिन खास होता है। लेकिन क्या आपको पता है कि इस दिन को क्यों सेलिब्रेट करते हैं और इसकी शुरुआत कैसे हुई थी और कैसे संत वैलेंटाइन को प्यार बांटने की सजा मिली थी? तो चलिए जान लेते हैं। संत वैलेंटाइन रोम के एक पादरी थे जो प्यार को बढ़ावा देते थे और उनकी मृत्यु या कहे कि प्यार के लिए दी गई शहादत के बाद ही Valentine Day को सेलिब्रेट करना शुरू किया गया। कहा जाता है कि संत वैलेंटाइन की डेथ चौदह फरवरी को हुई थी। दरअसल उन्हें रोम के शासक क्लाडियस के द्वारा फांसी की सजा सुनाई गई थी। रोम में संत वैलेंटाइन थे जो जीवन में प्यार को बेहद जरूरी मानते थे। वहीं इस समय रोम में राजा क्लाडियस का शासन था, जिसका मानना था कि प्यार और शादी जैसी चीजें इंसान को कमजोर बना देती है और वो लोग सेना में शामिल नहीं होना चाहते। कहानियों के मुताबिक इस वजह से राजा क्लाडियस ने सैनिकों की शादी पर रोक लगा दी थी। दरअसल मिलने वाली कहानियां कहती है कि संत वैलेंटाइन ने जो कि प्यार को बहुत जरूरी मानते थे, इसलिए उन्होंने कई सैनिकों की शादियां करवाई और प्यार का संदेश दिया। राजा को यह बात कतई पसंद नहीं आई और उसने संत वैलेंटाइन को फांसी की सजा सुनाई, जिसके बाद चौदह फरवरी को संत वैलेंटाइन ने प्यार के लिए खुद को कुर्बान कर दिया और इसी के बाद से वैलेंटाइन की शुरुआत हुई। कहा जाता है कि जिस जेल में संत वैलेंटाइन को रखा गया था उसके जेलर की बेटी जेकोबस नेत्रहीन थी और संत वैलेंटाइन ने अपनी आंखें उस लड़की को दान कर दी थी। साथ में उन्होंने एक पत्र भी लिखा था जिसमें लिखा हुआ था, तुम्हारा वैलेंटाइन। इस तरह से वैलेंटाइन सिर्फ लवर्स के लिए ही नहीं बल्कि हर किसी के लिए प्यार का एक संदेश है और इसी के साथ वैलेंटाइन की शुरुआत हुई।
Well Finance is a personal finance platform focused on empowering and serving millennials to take a well-informed decision while buying a financial product like home loan, car loan, business loan, personal loan, S M E loans, insurance, et cetera. For further details, contact us.